हेलो प्रेस्ट वाइक में चनल आप सब्सक्राइब स्वागत है फिर से हमारी चनल लेक निम्टोपी के साथ आज के वीडियो का जो ठमनेल देकर आप लोगों को पता चलिए आज के वीडियो कैसा राने वाला है यह बिसिकली रिवीट का फस्ट पार्ट है हमारा जो कि मैं ब क्या हो जिसको इसकी पूरी कहाणी के बारे में जाननी है पूरी आर्टिक्टिर पार्ड अपको रिवीट में सिखनी है तो यह वीडियो उन्हीं भाई साबंके लिए हैं तो कहीं जाएगा मत इसकीप किए वीडियो देखिए ठीक है इस्टाट करते हैं आप जब रेविट को इंस्टॉल करते हैं आपने सिस्टम में तो आपके पास इस तरह लोगों इंटरफेस आपको डिश्मबोर्ट पर दिखेगा आप उनको जब डवल किलिक करोगे डवल किलिक क सरस्क्राइब करने के अबाद आपका ये इंटरफेस आएगा अ तो ये इंटरफेस आपको डिखाए fak졌 दिखाए में देखो यह प्रोजक्ट है मारा प्रोजक्ट क्या ओपन करनी है तो ये इससे ओपन जाएंगे हमारे। यूँ कोछ कर न्यूजी सै मैं को क्लिक किया तो देखो यहाँ पे एक construction template आता है ठीक है पान्ससयर template में क्या architecture template structure template हां हम एक mechnical template मुझे इस वाले इसवाले mechanical template से कोई लेना देना नहीं है हमें structure template architecture template यह तीनों पार्ट हम कंप्लीट फिरी भी सिखाएंगे आप लोग वह वी डीटेल से सिखाएंगे बस आप लोग कुछ टाइम आधा गंटा अपने लाइब की 24 हावर्स में अगर आप वन हावर्स निकालते हैं तो 67 इस्टमेशन पार्ड भी सिख जाते हो रेविट आर्किट करेंगे कोई बेसिकली नहीं सबको एक लाइन मारना सिखाएंगे वाल खाय करना सिखाएंगे देखना कितना अच्छा लगेगा आप लोगों को जब आप वाल बनाओगे तो बैसिकली आप एक तरफ वाल बनाओगे और दूसरी तरफ आपको 3D मिल जाएगा और सेक्शन कटके अपने आप त्यार हो जाती है यह है और यह है रिवीट की फैदा ठीक है और बहुत ही अच्छा जब यूज करोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा आपको ठीक है तो चलो हम आज मैं आर्किटेक्टेक्ट्र टेमपलेट को क्लिक करके दिखाता है यह वाला जो कि कुछ देर यह टाइम लेगा तब तक आप वेट कीजिए इस इसमें दो तरह की ब्रोजर मिलेंगे आपको सोरी आज आज आप लोगों बैसिक चीजा में बताने जा रहा हूं जो कि यूनिट कैसे सेट करते हैं और पूरे यूनिट मतलब यह इसका इंटरफेस बताने वाला यह जुआ है देखको यह मेरा यह टूल वार्स है यह हमरा क्या जितना भी आपको यह एरिया देख रहा है यह है सबकी working अलग-अलग है जिसका देखो वाल है डोर है बिंडो है component के बारे अभी नहीं बताऊंगा बिसेकली इसकी पोज़ाएगा आपके mind से component का मतलब बता है कि आप किस तरह की design देखो आप जिस तरह इस पर क्लिक करते हो तो को यहां पे एक डिजाइन सा बना आता है कितना सुन्दर 3D आपको दिखने को मिल रहा है तो इस तरह के हम बना पाएंगे यह रेबिट के हल्प से यह हमारा टूल्स है मतलब यूज करना जा मैं आर्किटेक्ट्चर को जब क्लिक किया तो उसका टूल्स क्या सेलिंग है रैंप है इस्टेर केस है यह हमारा मोडल टेक्स है यह मोडल लाइन है यह मोडल गुरूप है यह रूम है यह हमारा सेपरेट है यह टैग है यह सारे टूल्स हमारा देखेंगे और वन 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 करके हम स्टार्ट करेंगे ठीक है बिसकली इंट्रोट्रेक्शन वर्किंग अलग-अलग है मैं हर चीज आप लोगों को डिटेल से बताऊंगा तो चलते हैं ये ये प्रोजेक्ट ब्रोजर का क्या है जब मैं इस वाले वर्किंग एरिया पे काम करेंगे तो हम इसकी हेल्प से करेंगे जो कि हमारा यहां पे लेवल, लेवल, टू, स्लिंग, प्लांग ये क्या होता है ये हर चीज आपको सिखने को मिलेगा वो भी डिटेल से पार्ट बाई पार्ट तो ये मेरा क्या प्रोजर का है ये हम जब करेंगे अभी यूएन सेट करके दिखाता है आपको यूएन का मतलब क्या है कि आप inch feet में काम करना चाहते है या तो आप mm और meter में काम करने चाहते है तो ओ चीज बेसिकली है अब हम properties की बात कर दिए ये properties में क्या है जो material हम लेंगे अब lag करेंगे तो यहां से हमारा changes हो बहुत easy है आप लोग देखके घमरये मत बिल्कुल easy है मैं step by step अगर में सिखाऊंगा न तो आप लोगों मज़ा जाएगा आप कहोगे कि नहीं कास ये video पहले मिल गया होता तो आज में एक architecture बन गया होता लेकिन सबसे पहले कौन जानता है क्या है नहीं है मैंने basically अब ये channel आप लोगों के लिए बनाया है जो कि हर part को मैं देरे देरे हर चीज में सिखाना चाहता वो भी free में कभी आप लोगों से कभी future में कभी पैसे नहीं लिया जाएगा तो बिल्कुल आप लोग बने रहे हैं चैनल को subscribe कीजिए और हमें support कीजिए ठीक है आपकी support की जोरता हमें ठीक है thank you so much आज बस इतना ही मिलते हैं next video में एक new topic के साथ part 2 में ओके